आर्तिय वायू सेना में शामिल हुए हुआ प्रचंड प्रचंड शामिल हो गया इंडियन एर फोर्स में साथ सेकेंड में साड़े साथ सो गोलियां दाखता है ये स्वदेशी हेलिकॉप्टर तो कोशन आएगा प्रचन्ड क्या है तो इंडिया में बनाया गया ये हेलिकॉप्टर है इंडियन एर फोर्स ने पहला इंडिया में बनाया गया light combat हेलिकॉप्टर के ग्रुप्स को जो है वो शामिल किया गया है और ये mountain warfare के लिए बनाया गया है कि mountain में अगर कुछ युद व बिल रहा है इंडियन आर्मी और चाइनीज आर्मी जो है वो उनका स्टाइंड ओफ हुआ था आमने सामने खड़ी होगे थी पता नहीं वाली बात आप लोग को तब उस समय इंडिया को लोगा कि नहीं है हमें ऐसे हलिकॉप्टर चाहिए जो माउंटेंज में जाकर जो है वो situation को handle कर सके तो हमने ये हलिकॉप्टर मना दिया प्रचंड ये fact आप थोड़ा सा ध्यान में रखिएगा इस हलिकॉप्टर के feature की बात करें हिंदुस्तान Aeronautics Limited प्रचंड HAL प्रचंड इसका प्रचंड का मतलब भयंकर फिर्स ये एक Indian multi-role light attack हलिकॉप्टर हम लोग को देख इसके लावा maximum density altitude पर जो है ये जाकर वो कर सकता है उडान भर सकता है और highest among all attack helicopter in the world very important point पूरे दुनिया बर में जितने भी helicopters हैं जो सबसे उचाई तक पहुच सकते हैं उन में से सबसे उचा उचाई पर जाकर attack करने वाला operate करने वाला एकलोता ही हे helicopter प्रचंड हम लोग को दे अच्छा परफॉर्म कर रही है तो light combat helicopter की अगर हम बात करें तो यह बेसिकली इससे पहले indigenous helicopter जो develop और manufacture किये गए थे HAL के दौरा वो ALH group हम लोग को देखने को मिला था 8-ton twin engine gunship chopper इसके अंदर हम लोग को देखने को मिलता है air-to-air missile यह दाख सकता है 20 mm turret guns यानि कि आपने देखा को काफी सारे helicopter बहु रहा है तो ने एक साद ढगड़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़ प्याना के एकदम देखो आप इसमें फोटो में देखोगे तो आपको यह दिख रहा है वो गोली टुरिंट गंज जो आपको दिख रही है बुलिट्स यहां से दाखता है वो दबा देते हैं महां से पाइलेट जो है जो अपरेट कर रहा है वो दबाएंगे जैसी बटन ए पाइरिंग करना शुरू कर देगा यह बहुत भत्री